Motu और पतलू वे दोनों पति पत्नी होते हैं। तभी मोटू पतलू से कहता है, बारिश का मौसम आ चुका है और हमारे पास तो घर भी नहीं है और हम लोग इसी सड़क पे भीख मांग के रहते हैं। हमें बहुत जल्दी कुछ ना कुछ करना पड़ेगा और हमें कहीं ना कहीं पे घर को किराए पे लेना पड़ेगा। इतना कहता है। तभी पतलू कहती है हाँ जी, आप सही कह रहे हो, हमें घर किराए पे लेना पड़ेगा, वरना बारिश में हमारा रहना मुश्किल हो जाएगा। इतना कहती है। तभी मोटू एक आदमी से मकान किराए पे ले लेता है और तभी वो आदमी कहता है, सुनो भाई, मैंने तुम्हें मकान तो किराए पे दिया है, लेकिन मुझे अपना किराया टाइम टू टाइम मिल जाना चाहिए, वरना मैं तुम दोनों को इस घर से बाहर निकाल दूँगा। इतना कहता है। तभी मोटू कहता है, अरे हाँ हाँ भाई साहब, आप फिक्र मत कीजिए, हम लोग कुछ ना कुछ करके कहीं ना कहीं से आपका किराए का इंतज़ाम कर देंगे। इतना कहता है। ऐसे ही एक महीना बीत जाता है। तभी मकान मालिक कहता है, लाओ मेरा किराया दो। तभी मोटू कहता है, अरे भाई साहब, आप तो देख रहे हैं ना, बारिश का मौसम चल रहा है और मेरा काम भी बंद है, तो मैं किराया कहाँ से दूँ? तभी वो आदमी मोटू की बहुत ज़्यादा पिटाई कर देता है और कहता है, मैंने तुमसे क्या कहा था कि मुझे किराया टाइम टू टाइम मिलना चाहिए, अब वो तुम्हारी गलती है, तुम किराया कैसे भी लाओ, लेकिन मुझे मेरा किराया दो। इतना कहता है। तभी मोटू के दिमाग में एक आइडिया आता है और वो सोचता है, मैं अपनी बीवी के साथ जाके बाहर बारिश में खाना पीना बेचूंगा और जो पैसे मिलेंगे उन पैसों से मैं इस मकान मालिक का किराया चुका दूंगा, वरना ये मुझे बहुत ज़्यादा मारेगा पीटेगा। इतना सोचकर वो अपनी बीवी के साथ बाहर बारिश में खाना पीना बेचता है और मिले हुए पैसों से किराया चुका देता है।